हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Doubtnut की इस लाइव क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फटाफट से आ जाइए और फटाफट से जो है अपनी इस क्लास को फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि बड़े डिमांड के बाद ये जो है मैं लाया हूँ। आप ही की डिमांड थी कि सर sociology पढ़ाओ, समाजशास्त्र पढ़ाओ सर, तो मैं आ गया। उसी के साथ पहला जो चैप्टर है उसी के साथ मैं आ गया हूँ। तो Sociology and Society, हिंदी में बोले तो समाजशास्त्र एवं समाज, इसका जो हम अध्ययन करेंगे, वन शॉट करने वाले हैं। एक ही लेक्चर में जो है हम पूरा का पूरा चैप्टर जो है फिनिश करने वाले हैं। तो फटाफट से आ जाइए और बिना किसी देरी के जो है इस क्लास को ज्वाइन कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं समाजशास्त्र है क्या, इसकी डेफिनेशन क्या है, क्या है इसकी परिभाषा, इसके बारे में जो है थोड़ी सी हम गुफ्तगू कर लेते हैं। तो यहाँ देखो, आप पढ़ो, आपको पता चलेगा। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है समाजशास्त्र समाज का जो है वैज्ञानिक एवं व्यापक अध्ययन। मतलब जब आप समाज जो है, है ना, जब आप समाज जो है, समाज क्या होता है बेसिकली, तो देखो समाज बनता किससे है। आपने समाज के बारे में बहुत पढ़ा, जैसा आपने पढ़ा फ्रांसीसी क्रांति में कि जब फ्रांसीसी क्रांति हुई थी उससे पहले पूरा फ्रांस का जो सामाजिक ढांचा ढांचा था वो कैसा था, आपने नौ, नौवीं क्लास में पढ़ा होगा, ठीक है। यूरोप में राष्ट्रवाद में आपने पढ़ा, ध्यान करो दसवीं में, कि जिस टाइम पर जो है राष्ट्रवादी आंदोलन चल रहे थे, जिस टाइम पर जो है राजा वगैरह हुआ करते थे, अलग अलग साम्राज्य हुआ करते थे, उस टाइम पर जो है यूरोप का सामाजिक ढांचा कैसा था। तो अगर मैं समाज की बात करूं, समाज होता क्या, समाज किससे मिलकर बनता है, तो भैया समाज जो है हम लोगों से मिलकर बनता है ना। हम जब अलग अलग, जब हम व्यक्तिगत रूप से बात करें, सब जो है मिलकर क्या बनाते हैं, एक समाज को जन्म देते हैं, है ना। और वो सब आपस में क्या, समाज ऐसी नहीं बनता, मिलकर जो है आपस में इंटरेक्ट भी करते हैं भाई, जानकारी भी होती है, हम एक दूसरे का सहयोग भी करते हैं, और इन सब चीजों से क्या मिलकर क्या बनता है, हमारा हमारा समाज बनता है। अभी समाज के बारे में हम और ज्यादा बात करेंगे, ठीक है ना। तो समाज के बारे में थोड़ा यहाँ पे छोड़ देते हैं अभी। तो समाजशास्त्र है क्या बेसिकली, तो समाजशास्त्र सिंपल सा मतलब है, समाज मतलब कि जहां हम रह रहे हैं, जहां हम सारे जो लोग हैं इंडिविजुअली मिलकर जो है क्या बना रहे हैं, एक समाज बना रहे हैं, एक society बना रहे हैं, जहां वो रह रहे हैं, अपनी जो संस्कृति है वो साझा कर रहे हैं। सिंपल से अगर मैं डेफिनेशन बताऊं, परिभाषा बताऊं, तो समाज क्या है, जहां पे लोग जो है एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं, आपस में मिलजुल रहे हैं और अपनी संस्कृति को जो है साझा कर रहे हैं। संस्कृति मतलब कि देखो आपका खान पान क्या है, आपका पहनावा क्या है, आपके खुद के जो रीति रिवाज है वो कैसे हैं, आपके कौन कौन से त्योहार हैं, इन सबसे क्या मिलकर बनता है। भाई इन सबसे ही तो मिलकर समाज बनता है ना। जैसे आपके, जैसे दिवाली आने वाली है, ठीक है, तो दिवाली जब आएगी तो आप, आपके जो भी society में लोग होंगे जहां आप रह रहे होंगे, सब मिलकर दिवाली मनाएंगे। क्यों? वो आपकी संस्कृति का हिस्सा है। आपके डेली घर में क्या खाना बनता है, तो नॉर्मली अगर हम बात करें, हम अपने अगर उत्तर भारत की बात करें, यूपी बिहार वगैरह, तो रोटी सब्जी वगैरह बनती है। अगर हम दक्षिण की बात करें तो साउथ इंडियन फूड अलग होता है उनका। अगर दक्षिण भारत की हम बात करें तो दक्षिण भारत का अलग ही जो है खाना है वहां पर। तो अगर दक्षिण भारत की हम बात करें, उत्तर भारत की हम बात करें, तो दोनों की जो संस्कृति जो है वो अलग अलग है। वहां पे अलग समाज है, तो हम बोल देते हैं ना कि दक्षिण भारत का समाज जो अलग है और उत्तर भारत का समाज अलग है। तो समाज कैसे बन रहा है बेसिकली, समाज जब हम आपस में एक दूसरे से मिल रहे हैं, है ना, और अपनी जो संस्कृति है उसे साझा कर रहे हैं एक दूसरे से मिलकर, तो हम उससे क्या जन्म देते हैं, उससे जो है समाज को जो है हम जन्म देते हैं, है ना। तो इसका ही जब हम अध्ययन करते हैं, शास्त्र का मतलब क्या है, sociology, लॉजी का मतलब क्या होता है, एक ग्रीक शब्द है बेसिकली, इसका मतलब होता है अध्ययन करना, स्टडी करना।
ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ गया हो। तो जब इसका हम वैज्ञानिक रूप से अध्ययन करते हैं, अच्छा वैज्ञानिक का मतलब क्या हुआ यहाँ पे कि वैज्ञानिक रूप से, तो वैज्ञानिक का मतलब क्या होता है? वैज्ञानिक अध्ययन मतलब कि हर चीज का जब हम कारण ढूंढते हैं ना, लॉजिक, हर चीज में जब लॉजिक निकालते हैं, साइंस है क्या, वैज्ञानिक मतलब क्या, साइंटिफिक स्टडी, मतलब आप हर चीज के जो तर्क ढूंढ रहे हो बेसिकली, हर चीज के पीछे जब लॉजिक होता है ना, साइंस होती क्या बेसिकली, कुछ नहीं होता। साइंस में होता क्या बेसिकली, क्या जो भी फिनोमेना हो रहा है उसका आप लॉजिक ढूंढ लेते हो कि भाई ये हो क्यों रहा है, है ना। तो यहां पर हम जो साइंटिफिक स्टडी कर रहे हैं कि भाई समाज जो चल रहा है वो कैसे चल रहा है, कौन कौन से फैक्टर्स हैं, तो वो सारी जो चीजें हैं वो हम इसमें पढ़ने वाले हैं। <coughs> क्लियर हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पे क्या लिखा हुआ है, समाजशास्त्र मानव जीवन समाज समूह का अध्ययन है ना। समाजशास्त्र क्या है बेसिकली, मानव जीवन, एक मानव जो एक, एक इंसान है जन्म लेता है, अपना पूरा जीवन व्यतीत करता है एक समाज के बीच में, उसका पूरे समाज का और समूह का, समूह मतलब किसका समूह, तो लोग जो है समूह में तो रह रहे हैं ना। अब ऐसा तो है नहीं कि भाई, जैसे एक बहुत ही ताजा एग्जांपल देता हूं, बहुत ही उदाहरण देता हूं कि जब कोविड हुआ था, कोरोना जब हुआ था, तो हम कितने परेशान हो गए थे। क्यों परेशान हो गए थे? क्योंकि हमें जो लोग हैं नहीं मिल पा रहे थे, है ना। तो एक इंसान जो होता है, हम बोलते हैं ना, we all, we all, we humans are the social animal, all humans are social animal. Social animal मतलब क्यों, हम भाई अकेले नहीं रह सकते भाई, हमें जरूरत होती है भाई लोगों की। तो जब कोविड आया तो हम कितने परेशान थे भाई, हम भगवान से दुआ कर रहे थे कि पुराना समय जो है वापस आ जाए। तो यहां पर हम समूह में रहते हैं और समूह में मिलकर ही तो समाज बनता है। अब ऐसा तो है नहीं कोई एक जगह पर एक ही इंसान रह रहा है, तो वैसे समाज थोड़ा ना बनेगा, समाज तो समूह से ही तो बनता है, ठीक है। इस, इसका विषय सामाजिक प्राणी के रूप में जो है हमारा अपना व्यवहार है, है ना। तो यहाँ पर जो विषय है बेसिकली, है ना, ये जो विषय है, इसका विषय किसकी बात हो रही है यहाँ पे, समाजशास्त्र की बात हो रही है। तो समाजशास्त्र जो है यहाँ पे जो सामाजिक प्राणी जो है, मतलब जो सोशल एनिमल है, जो सामाजिक प्राणी, हम क्या है, हम सामाजिक प्राणी तो है, सामाजिक प्राणी के रूप में जो हमारा अपना व्यवहार है। समाजशास्त्र का जो है कार्य व्यक्तिगत समस्या एवं सार्वजनिक समस्या के बीच में जो है संबंध को उजागर करना। अब यहां पर तो थोड़ा सा बात कर लो, यहां पर यह बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है कि जो समाजशास्त्र होता है ना, इसका जो काम क्या होता है, तो एक जो आपकी पर्सनल प्रॉब्लम है, जो आपकी एक पर्सनल व्यक्तिगत व्यक्तिगत समस्या मतलब जो आपकी खुद की समस्या है, पूरे समाज की समस्या नहीं है, जो आपकी खुद की समस्या है। जैसे मेरी हजारों समस्या होंगी, मेरी पर्सनल बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। और यहां पर जो सामाजिक समस्या है, सामाजिक समस्या मतलब क्या होगी, जैसे गरीबी, गरीबी एक सामाजिक समस्या है, सब जो है सब गरीबी से तंग है, है ना, तो ये सामाजिक समस्या होगी। आपके मान के चलो आप जो है आपको दिक्कत हो रही है कि आपको ग्यारहवीं में कौन सा विषय चुनना है, आपको आर्ट्स लेनी है आपको, तो वो क्या हो गया, वो आपकी एक व्यक्तिगत समस्या है, वो आपकी पर्सनल प्रॉब्लम है, है ना। अब यहां पर जो समाजशास्त्र होता है वो इन दोनों के बीच में जो है क्या ढूंढता है, एक संबंध ढूंढता है, एक जो है तालमेल बिठाने का, संबंध बिठाने की जो है कोशिश करता है। समझने की कोशिश करो यहाँ पे थोड़ा सा क्या समस्या है, जैसे मान के चलो अब ग्यारहवीं में आपको कौन से सब्जेक्ट चुनने हैं, ग्यारहवीं में कौन से विषय चुनने हैं आपको, तो ये आपकी पर्सनल प्रॉब्लम है। अब यहां पर समाज जो है बीच में आएगा, अब चार लोग जो है ज्ञान देते हैं, आज आपने सुना होगा कि चार लोग क्या कहेंगे, चार लोग ये बोलेंगे, चार लोग आपको फ्री का ज्ञान देने आ जाएंगे, तो वो समाज है, वो आपको ज्ञान देगा। अब आप कहोगे कि यार हमें क्या मतलब, हमें क्या मतलब उन चार लोगों से, लेकिन अगर हम समाजशास्त्र के नजरिए से देखें तो मतलब है भाई, क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी जो खुद की समस्या है ना, वो कहीं ना कहीं सार्वजनिक समस्या भी बन सकती है आगे चलकर।
समझ रहे हो? जैसे कि हम बात करें कि आप ग्यारहवीं में आपको कौन सा सब्जेक्ट लेना है, आप चार लोगों से आके पूछोगे कि हम आर्ट्स लें, साइंस लें, क्या लें, और चार लोग जो अलग अलग जवाब देंगे। अब वहाँ पर तीन चार तर्क दिए जाएँगे भाई कोई एक ऐसा सब्जेक्ट चुनो जिस जो तुम्हें अच्छा भी लगता हो और जिसमें फ्यूचर भी हो, फ्यूचर मतलब जिसमें जॉब भी हो। ऐसा नहीं है कोई बेकार सा सब्जेक्ट ले लिया, वैसे कोई भी सब्जेक्ट बेकार तो नहीं होता, लेकिन हाँ कोई भी अगर आपने ऐसा विषय चुन लिया जो आप मन ना लगे, जिसमें आपको नौकरी ना मिले, तो चार लोग जो है चार बातें बताएँगे आपको, है ना। तो कहने का मतलब क्या, ज्ञान देने वालों की जो है समाज में कमी नहीं है और वो ज्ञान देंगे, ठीक है। और यहाँ पर दोनों का जो यहाँ पर रिलेशन जो है, संबंध जो है, वही क्या बताता है, वही जो है हमें समाजशास्त्र और sociology बताती है। समझ में आ गया ना? तो आई होप आपको इतना जो है क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पर बेसिकली व्यक्तिगत समस्या, सार्वजनिक समस्या। अच्छा एक बात बताओ, एक और एग्जांपल लेता हूँ, बहुत ही प्यारा सा एग्जांपल है। कोविड के टाइम पर मान के चलो बहुत सारे ऐसे बच्चे रहे होंगे। अब कोविड के टाइम पर जो आपकी एजुकेशन थी, जो भी पढ़ाई लिखाई हो रही थी, सारी ऑनलाइन हो रही थी, है ना, सारी ऑनलाइन पढ़ाई हो रही थी आपकी। और जब ऑनलाइन पढ़ाई हो रही थी तो ऐसे बहुत सारे ऐसे गरीब बच्चे थे जिन्हें पता नहीं था ऑनलाइन के बारे में, बिल्कुल भी पता नहीं था, है ना। और यहाँ पर उनके पास वो संसाधन नहीं थे, फोन नहीं था उनके पास, कीपैड वाला फोन था, गरीब थे बहुत ज्यादा। तो यहाँ पर ऐसे कई सारे जो लोग थे वो एजुकेशन से जो है यहाँ पर वंचित रह गए, उन्हें पढ़ाई नहीं मिल पाई। तो इस केस की अगर हम बात करें तो इस केस में हुआ क्या, अगर यहाँ पर ये बहुत सारी व्यक्तिगत समस्याएँ थी, लेकिन अगर हम पूरे को सबको मिला दें तो उससे क्या होगा, ऐसे करीबन हजारों ऐसे बच्चे होंगे जो नहीं पढ़ पाए होंगे। तो ये क्या बन गई अब एक, तो ये एक व्यक्तिगत समस्या से सार्वजनिक समस्या बन गई या नहीं बन गई। अब वो जो हजारों बच्चे नहीं पढ़ पाए तो वो समाज में कहीं ना कहीं पीछे रह गए, और जब कोई समाज पीछे रह जाता है तो पूरा राष्ट्र जो है वो भी पीछे रह जाता है। तो कहने को वो पहले व्यक्तिगत समस्या थी, आपकी पर्सनल प्रॉब्लम थी, लेकिन कहीं ना कहीं वो आगे क्या बन गई, अगर थोड़ा सा आप सोचोगे, आप थोड़ा सा प्रेडिक्ट करोगे तो वही जो लोग बच्चे पढ़ नहीं पाए तो उनकी वो पढ़ाई में पीछे रह गए, और कहीं ना कहीं वही क्या बनेगा, वही उनकी गरीबी का कारण बनेगा। तो आप थोड़ा समझने की कोशिश करो यहाँ पर कि जो व्यक्तिगत समस्या है कहीं ना कहीं वो सार्वजनिक समस्या से संबंधित होती है, जो समाज की समस्या है, है ना, आपकी जो पर्सनल प्रॉब्लम है वो कहीं ना कहीं कैसे भी ना कैसे भी करके समाज की प्रॉब्लम जो है बन सकती है, समाज की समस्या जो है वो बन सकती है। ठीक है, क्लियर हुआ? फटाफट से बता दो, हाँ या ना, जल्दी से बता दो, क्लियर है या नहीं है? बेटा ज्योग्राफी के भी लेक्चर्स आ जाएँगे, है ना, अभी धीरे धीरे देखो अमित भैया एक ही है ना आपके, अब दो चार तो है नहीं, अब एक बार में एक ही चीज आ जाएँगे, सही बात है, ठीक है। तो यहाँ पे आई होप आपको इतना जो है क्लियर हो गया होगा, है ना। अब एक चीज और याद रखना, एक चीज और याद रखना, हाँ अब यहाँ पे थोड़ा सा देख लो जरा, हाँ जो एग्जाम में पूछ लिया जाता है समाजशास्त्र के जनक कौन बोले जाते हैं, तो यहाँ पर याद रखना ऑगस्ट, ऑगस्ट कॉम्स, ठीक है, ऑगस्ट कॉम्स जो थे वो जो क्या बोले जाते हैं, वो जो है यहाँ पर समाजशास्त्र के जो है यहाँ पर जनक बोले जाते हैं। तो इनका भी आपको नाम याद होना चाहिए, ऑगस्ट कॉम्स, ठीक है। कॉम्स्टे वैसे बोलते हैं ना, कॉम्स्टे लिखा हुआ है, कॉम्स बोलते हैं वैसे, है ना, ऑगस्ट कॉम्स। तो ये कौन थे भाई, ये जो थे समाजशास्त्र के जो यहाँ पर <clears throat> जनक माने जाते हैं।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब बात करें, देखो समाज शास्त्रियों के अनुसार जो है समाज के लोगों में पाए गए संबंधों के जाल को जो है, जो कि एक दूसरे से जुड़े होते हैं, वह समाज है, और यह जो है संबंध अमूर्त संबंध होते हैं। अच्छा, अमूर्त का मतलब क्या होता है, इसे इंग्लिश में एब्स्ट्रैक्ट बोलते हैं। अमूर्त का मतलब क्या होता है, एक जो आइडिया होता है जो रियल में फिजिकल आप इसे टच नहीं कर सकते। एक एब्स्ट्रैक्ट मतलब क्या होता है, जो एक, एक आपका विचार है बेसिकली, है ना। तो यहाँ पे क्या बोला गया है कि जो समाजशास्त्रियों के अनुसार, अगर हम समाजशास्त्रियों की बात करें, समाजशास्त्री कौन होते हैं, जो लोग समाज का अध्ययन करते हैं, सोशियोलॉजिस्ट बोलते हैं इंग्लिश में, है ना। जो समाज का अध्ययन करते हैं उसको हम क्या बोल देते हैं, वो है, उन लोगों को हम जो है समाजशास्त्री बोल देते हैं। इनके अनुसार क्या है कि समाज के लोगों में पाए गए संबंध, अब भाई समाज में लोग रह रहे हैं, अब लोग जो है उनमें संबंध है आपस में, ए, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं लोग, है ना। पाए गए संबंधों की जाल को जो है, जो कि एक दूसरे से जुड़े होते हैं, जो कि एक दूसरे से क्या होते हैं, जुड़े होते हैं। जैसे कोई समाज में लोग रह रहे हैं, इतना कोई जगह है यहाँ पे लोग रह रहे हैं बहुत सारे, तो ये आपस में जुड़े हुए हैं, ये आपस में जुड़े हुए हैं, इंटरेक्ट करते हैं आपस में। अरे भैया आपको तो पता होगा यार, गाँव में जैसे चलते हैं, गाँव में जो है सब लोग जो है एक दूसरे को जानते हैं, तो आपसे अच्छे से कौन जानता होगा। जुड़े होते हैं वह समाज है, और यह संबंध जो है अमूर्त संबंध है। अमूर्त मतलब एब्स्ट्रैक्ट है, मतलब ऐसा नहीं है कोई फिजिकल है। फिजिकल मतलब जैसे इस चीज को हम छू नहीं सकते, ये एक आइडिया होता है। एब्स्ट्रैक्ट मतलब क्या होता है, एक विचार है बेसिकली, है ना। ये एक ऐसी चीज है जो है लेकिन हम इसे छू नहीं सकते, आप इसे फिजिकली टच नहीं कर सकते, ये संबंध है बस, ये एक एब्स्ट्रैक्ट आइडिया है, मतलब जो रियल में जो है एग्जिस्ट नहीं, मतलब रियल में जो आप इसे छू नहीं सकते, बस ये बस एक आइडिया है, विचार है, ठीक है, इसे हम अमूर्त बोल देते हैं। ठीक है, समाज की प्रमुख प्रमुख विशेषता क्या होती है, तो ये देख लो समाज की प्रमुख विशेषता है। देखो समाज जो है अमूर्त है, ये तो मैंने बता दिया आपको। दूसरा क्या है, समाज में जो है समानता व भिन्नता है, सही बात है। समाज में क्या होती है, कुछ समानताएं होती हैं, कुछ चीजें एक जैसी होती हैं भाई समाज में। आप जिस समाज में रह रहे हो उसमें सारी जो चीजें होती है वो एक जैसी, और कुछ भिन्नताएं होती हैं। अब जैसे आपके आ, समाज में, हम आपकी समाज की बात करें तो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं उनकी संस्कृति अलग होती है, है ना, जैसे भाषा अलग होती है, आप कोई और भाषा बोल रहे हो, शायद बंगाल के जो और, और भाषा बोल रहे होते हैं, है ना, समानताएं होती हैं बंगाली और आप, अगर आप जैसे समानता क्या है, आप हिंदू हो और वो बंगाली, बंगाली हिंदू है वो, तो ये क्या होगी, आपकी समानता होगी, है ना। समझ, समझ रहे हो नहीं समझ रहे? देखो समाज में समानता होती है, समाज में समानता क्या है, तो मैं एक रिलीजियस एग्जाम्पल ले रहा हूँ कि मान लो आप हिंदू हो और साढ़े वाला हिंदू है, तो एक क्या होगी, समानता हो गई। लेकिन जो हिंदू है वो बंगाली बोल रहा है, आप हिंदी बोल रहे हो, तो ये क्या होगी, ये भिन्नताएं होंगी। तो समाज की हम बात करें तो समाज में समानताएं भी होती हैं और भिन्नताएं भी होती हैं, ठीक है ना। चलिए, तो पारस्परिक सहयोग एवं संघर्ष। अब भाई जब समाज में रह रहे हो तो वो पारस्परिक सहयोग भी देखने को मिलता है भाई, हम एक दूसरे की मदद भी करते हैं और इनमें आपस में आपको संघर्ष भी देखने को, लड़ाई भी देखने को मिलती है। और क्या भाई, आश्रित रहने का नियम, मतलब हम जो है एक दूसरे पे जो है आश्रित है, ये भी है एक नियम। और सामाजिक समाज जो है परिवर्तनशील है, मतलब समाज में जो है बदलाव देखने को मिलते रहते हैं। अगर जैसे आप पूरी आप इतिहास उठा के देखोगे, समाजशास्त्र का इतिहास से बहुत गहरा नाता है, अगर आप पूरा इतिहास उठा के देखोगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि समाज जो परिवर्तनशील है। पर आज का जो समाज आप देख रहे हो शायद आज से हजार साल पहले वैसा समाज नहीं होता होगा। जैसे सबसे अच्छी हम बात कर लें यूरोप की, है ना, तो यूरोप में आपने देखा तो यूरोप में जब राजतंत्र हुआ करता था तो समाज कैसा था भाई, अलग अलग भागों में बटा हुआ था। लेकिन आज क्या है भाई, आज यूरोप का समाज जो है अलग है बिल्कुल, है ना, वहां पे समानताएं हैं, वहां पर वहां पे ज्यादातर जो लोग हैं वो खुश हैं, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें होती हैं। अच्छा, व्यक्ति और समाज में संबंध। अच्छा, अब यहां पर थोड़ा देख लेते हैं कि जो व्यक्ति है और जो समाज है इसमें संबंध क्या है। तो ये तो मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया आपको भाई, बहुत ही गहरा संबंध है। ये जो व्यक्ति है मिलकर ही क्या बनाते हैं, ये मिलकर ही तो समाज को जन्म देते हैं। आपने देखा होगा ना, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि समाज क्या कहेगा, ये चार लोग क्या कहेंगे, पता नहीं चला वो चार लोग हैं क्या, कौन है वो, मेरे को भी आज तक पता नहीं चला। लेकिन क्यों, क्यों बोलते हैं? क्योंकि समाज जो है, समाज व्यक्ति मिलकर ही क्या बना रहा है, समाज को बना रहा है। तो देखो, मनुष्य के जो है क्रियाकलाप समाज से संबंधित है और समाज पर ही उसका जो अस्तित्व और विकास निर्भर करता है। अब भाई जो भी तुम एक्टिविटी कर रहे हो, जैसे मान के चलो सोच के देखो, तुम अकेले हो, है ना, कोई है ही नहीं, तो तुम्हारी जो कामयाबी है, तुम्हारी जो नाकामी है, तो किसको पता चले, किसी को पता नहीं चल रही। हम ये सब क्यों करते हैं भाई? आधी चीजें तो हम समाज के लिए करते हैं भाई। <coughs> तो भाई मनुष्य के जितने भी कला क्रियाकलाप हो रहे हैं <clears throat> तो ये समाज से ही संबंधित है <clears throat> और समाज पर ही उसका जो है अस्तित्व और विकास निर्भर करता है। और भाई समाज की वजह से तो आपका अस्तित्व है भाई, आपका अस्तित्व किस वजह से है? समाज से है आपका। मानव शरीर को जो है सामाजिक विशेषताओं या गुणों से व्यक्तित्व प्रदान करना जो है समाज का ही काम है। अच्छा, ये बहुत अच्छी बात बोली गई। मानव जो शरीर होता है, देखो हम क्या है, हम भी तो एक, जैसे देखा जाए तो हमारा भी तो इवोल्यूशन हुआ है भाई, है ना। हम जो थे पहले बंदर थे और बंदर से जो है इंसान बन गए। अब स्टार्टिंग से तो हम कोई इंसान थे नहीं, या स्टार्टिंग में हमें बुद्धि तो थी नहीं जो आज हम इतना अपने आप को विकास कर पाया, हमने हमने एक पूरे एक समाज को जन्म दिया है। तो हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं मनुष्य जो होता है एक सामाजिक जीव है। अब सामाजिक जीव है वो कैसे है सामाजिक जीव? मनुष्य अगर, अगर मनुष्य सामाजिक जीव है कैसे है भाई? क्योंकि भाई मनुष्य साथ में रहते हैं, है ना। और यहाँ पे क्या है भाई, तो यहाँ पर जो सामाजिक विशेषता या गुण जो होते हैं किसी भी व्यक्तित्व की, जो व्यक्तित्व को प्रदान करते हैं, कोई आपका जो व्यक्तित्व, आपकी जो पर्सनैलिटी है, और वो किसका काम होता है? समाज का ही तो काम होता है वो, है ना। जहां आप आते हो, मिलते हो एक दूसरे से, तो यहां पर वही लिखा हुआ है, मानव शरीर को जो है सामाजिक विशेषताओं या गुणों से व्यक्तित्व प्रदान करना समाज का ही काम है। वरना तो हम जानवर हो गए ना। जैसे जंगल में जो जानवर रहते हैं भाई, उनका कोई समाज, समाज होता है, उनका कोई, उनका कोई व्यक्तित्व होता है, कोई पर्सनैलिटी होती है उनकी? नहीं होती, है ना, उनका कोई समाज वमाज नहीं होता। तो भाई यहाँ पर जो सामाजिक विशेषताएं होती हैं किसी इंसान में या किसी इंसान में गुण होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। जैसे आप जिस समाज में पले बड़े हो, जैसे बोलते हैं ना आपकी परवरिश बहुत अच्छी है, तो आप इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब यही होता है कि आप, आप जो जहां रह रहे हो, जिस समाज में आप रह रहे हो, वहां आपको अच्छे गुण दिए जा रहे हैं, आप, आपके अंदर अच्छी विशेषताएं आई हैं। अब बोलते हैं ना, जैसे आपने देख, सुना होगा बहुत ज्यादा कि संगति से जो है बहुत ज्यादा असर पड़ता है, संगति का बहुत बड़ा असर पड़ता है। तो क्यों बोलते हैं? क्योंकि जिस समाज में आप रह रहे हो वहां जिन लोगों से आप इंटरेक्ट करोगे, मिलोगे जुलोगे, तो वही चीजें तो आप में आएंगी, ठीक है ना। तो ये समाज का ही काम होता है। इस दृष्टि से जो है व्यक्ति समाज पर जो है अत्यधिक निर्भर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, कोई भी अगर व्यक्ति की हम बात करें तो वो समाज पर बहुत ज्यादा निर्भर होता है, क्योंकि व्यक्ति ही मिलकर क्या करते हैं, जो व्यक्तियों का समूह जो होता है वही तो मिलकर समाज को जन्म दे रहा है। व्यक्तियों के बिना जो है सामाजिक संबंधों की व्यवस्था नहीं पनप सकती और ना ही जो है सामाजिक संबंधों की जो है व्यवस्था के बिना समाज का अस्तित्व संभव है। सही बात है, ये तो वही बात बोल ली जो मैंने बोल दिया कि व्यक्ति की जो व्यक्ति जो है, है ना, व्यक्तियों की बात हो रही है, व्यक्ति की नहीं व्यक्तियों की बात हो रही है। तो व्यक्तियों के बिना जो है यहाँ पर सामाजिक संबंधों की व्यवस्था हो ही नहीं पाएगी भाई। जब एक सिंगल इंसान क्या समाज को जन्म देगा, मिलकर ही तो जन्म देंगे, और ना ही यहाँ पर जो समाज में संबंध है वो, वो व्यवस्था जो है यहाँ पर डेवलप हो पाएगी, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं मानव समाज और पशु समाज में अंतर। अच्छा, जो मानव समाज होता है मानव समाज की हम बात कर लेते हैं, है ना, और जो पशु समाज होता है, जानवरों की बात हो रही है, है ना, क्योंकि हम भी कहीं कहीं ना कहीं देखा जाए तो सामाजिक पशु है हम, ठीक है। तो इसकी हम जो है थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो मानव समाज की हम बात करें तो देखो बोलने, देखो मानव समाज की बात करें, बोलने सोचने समझने की शक्ति होती है भाई। हम ऑब्वियस सी बात है भाई, जानवर बोल नहीं सकता, जानवर समझ सकता है, जैसे बहुत सारे समझदार जानवर होते हैं भाई, है ना, जैसे वो कुत्ता हो गया, हाथी हो गया, बहुत समझदार, डॉल्फिन हो गई, तो यहाँ पर ये समझ जाते हैं, है ना, इंसानों को समझते हैं, इंटरेक्ट करते हैं हमारे बीच में, लेकिन वो बोल नहीं सकते, ठीक है। अपनी एक संस्कृत होती है भाई। अब भाई जानवरों की कोई संस्कृत थोड़ा ना होती। संस्कृत का मतलब क्या होता है? संस्कृत का मतलब होता है कि हम कोई एक जो चीज है साझा कर रहे हैं, वो कुछ भी हो सकता है, जैसे खान पान हो गया, आपका रहन सहन हो गया, आपका पहनावा हो गया, आपके तीज त्योहार हो गए, ये सब जब आप साझा करते हो ये आपकी संस्कृति का ही पार्ट होता है। जब एक कोई ग्रुप है, कोई पूरा जो समूह है व्यक्ति का, जब आप एक जैसी चीजें जो है क्या कर साझा कर रहे हो, है ना, तो आप जहां रहते हो वहां पर जो चीज है खान पान रहन सहन सब एक जैसा है भाई। जैसे आप साउथ में जाओगे, साउथ में वो लुंगी पहन के घूमते हैं, तो उनका पहनना ओढ़ना खाना पीना सब एक, सब अलग अलग है, है ना। तो आप अगर उत्तर, उत्तर पूर्वी इलाकों में जाओगे तो वहां पर अलग उनकी संस्कृति है, है ना, उनका पहनावा खाना पीना, तो ये सब मिलकर क्या बनाता है, ये सब मिलकर ही तो जो है एक संस्कृति को जो है जन्म देते हैं, ठीक है। चलिए तो देखो यहाँ पर स्वयं को जो है <clears throat> व्यक्त करने के लिए जो है भाषा का प्रयोग करता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यहाँ पर व्यक्ति जो होता है, जो अगर मानव समाज की हम बात करें तो मानव समाज खुद को खुद को व्यक्त करने के लिए, खुद को एक्सप्रेस करने के लिए क्या करेगा भाई। अगर जैसे मान के चलो मेरे को कुछ बोलना है आपको, मुझे कुछ अपने आप को एक्सप्रेस करना है, अपने अपनी फीलिंग्स बतानी है आपको, तो मैं बोलूंगा ना। अब ऐसा तो है नहीं गूंगे इशारों में बात करूंगा ऐसे ऐसे करके। हालांकि हम अगर प्राचीन मानव की बात करें, बहुत पहले की, आज से पचास साठ हजार साल पहले, एक लाख साल पहले की बात करें, तो हम ऐसे ही बात किया करते थे इशारों में। लिखना बोलना तो बहुत बाद में शुरू किया हमने, <clears throat> ठीक है। भविष्य की जो है चिंता करता है, उसके लिए जो है योजना बनाता है। भाई मानव जो होता है, हम सबको जो है अपने भविष्य की चिंता है, आपको मेरे को, आप भी तो क्यों पढ़ रहे हो, इतना पैसा माँ बाप खर्च क्यों कर रहे हैं भाई? क्योंकि आप कोई एक जानवर नहीं हो कि आपको तीन टाइम का खाना खाना है, खाना खा लिया हो गया काम। आपको क्या करना है भाई, आपको जो है अपना भविष्य सेट करना है। आपको जो खाने पीने के अलावा भी बहुत सारी प्रायोरिटीज हैं आपके पास, बहुत सारी चीजों को प्रायोरिटाइज करना है आपको, है ना। आपको अच्छा बड़ा आदमी बनना है, पढ़ लिख के कुछ बड़ा करना है इंसान, है ना। आपका मेन जो गोल है, जैसे जानवर का क्या होता है, जानवर जो होते हैं उनका मेन गोल क्या होता है कि भैया खाना मिल जाए, यही तो होता है। तो आज से पचास साठ हजार साल पहले की मैं बात करूं, तब भी तो हम जो मानव हुआ करते थे तो उनका यही गोल था मेन कि भाई कैसे भी जिंदा रहना है, या तो मार के, या तो मर जाओ या फिर मार दो, है ना, या तो शिकार कर लो या खुद शिकार बन जाओ। लेकिन अब जब धीरे धीरे हम क्या हुआ, हमने अपने आप का विकास करना शुरू किया, मानसिक रूप से हमने थोड़ा सा विकास करना शुरू किया, इवॉल्व हुए थोड़ा सा, तो यहाँ पर देखने को मिलता है कि हमारी जो है खाने पीने के अलावा भी बहुत सारी प्रायोरिटीज हो जाती हैं, है ना। जैसे आपको किसी को आईएएस बनना है, किसी को आईपीएस बनना है, किसी को बड़ी एमएनसी में जॉब करनी है, ठीक है ना, मेरे को भी कुछ कुछ ना कुछ करना है। तो भैया हम जो इंसान होते हैं, हम जो मानव होते हैं, इन्हें जो है हमेशा अपने भविष्य की जो है चिंता रहती है।
ठीक है। अरे बेटा डेली क्लास होगी, जो भी बच्चे मेरे को देख रहे हैं, मैं एक बात तुमसे बोलना चाहूँगा, मेरी डेली क्लास होगी, है ना, तो डेली जो है सेशन लाऊँगा, छोटा मोटा जो भी जिस तरीके का सेशन लाऊं मैं डेली सेशन लाऊँगा, ठीक है। चलिए पशु समाज की हम बात कर लेते हैं। देखो तो वही उल्टा हो गया, बोलने सोचने समझने की शक्ति नहीं होती इनमें, है ना, संस्कृत नहीं होती इनकी, कोई स्वयं के व्यक्त करने के लिए कोई भाषा नहीं होती भाई, वो तो इशारे करके बता सकते हैं, वर्तमान में जीता है भाई, है ना। अब जानवर थोड़ा सोचेगा कि भाई क्या करना है, उसको तो वर्तमान चाहिए बस, वर्तमान मतलब कि भैया अभी के लिए खाना हो जाए, कल का कल देख लेंगे, ठीक है। चलिए समाजों में जो है बहुलताएँ एवं असमानताएँ, मतलब समाज में एक जैसापन जो होता है और समानताएँ जो असमानताएँ जो होती है उसकी हम बात कर लेते हैं। तो देखो एक समाज दूसरे समाज से जो है भिन्न होता है। अगर एक समाज की हम बात करें और उसको जो है ठीक हम दूसरे समाज से कंपेयर करें तो अलग अलग होते हैं। अगर समाज एक जैसे थोड़ा होते हैं, जैसे आप जहां रह रहे हो, हम उत्तर भारत की बात करें, अलग तरह का समाज है यहाँ पर, है ना। अगर हम दक्षिण भारत की बात करें, उनका समाज बिल्कुल ही अलग तरीके का। तो समाज में भिन्नताएं होती हैं, हर जगह जाको आपको जो है एक ही समाज नहीं मिल सकता। जो व्यक्तियों का समूह होता है ये इनकी अलग अलग संस्कृति होती है, और ये जो अलग अलग संस्कृति है ना अलग अलग व्यक्तियों की, ये अलग अलग समाजों को जो है जन्म देती है, ठीक है। एक हम एक एक से अधिक जो है समाज के सदस्य बन, बनते जा रहे हैं, दूसरे समाजों में जो आता है क्रिया करते हैं, उनकी संस्कृति को जो है ग्रहण करते हैं। तो यहाँ पर यह भी देखा गया है कि हम क्या कर रहे हैं, हम जो है अब आजकल जो देखने को मिलता है कि हम एक से अधिक समाज को ऐसा बनते हैं। जैसे आपने देखा होगा, आप जिस society में रह रहे हो वहां पर दक्षिण भारत के भी रहते हैं, बंगाली भी रहते हैं, उत्तर भारत के भी रहते हैं, और आप उन सबसे इंटरेक्ट भी करते हो भाई, है ना, और उनकी जो संस्कृति है उसे ग्रहण भी करते हो, है ना। जैसे मेरा एक दोस्त है, वो साउथ इंडिया का है, है ना। अब जैसे वो तमिल बोलता है, तमिल, तो मैं भी मतलब थोड़ा सा सीखने की कोशिश करता हूँ और वो भी थोड़ा हिंदी सीखने की कोशिश करता है, और हम जो है आपस में एक दूसरे की मदद करते हैं, है ना। तो हम हम दोनों क्या कर रहे हैं, हम हम दोनों की जो संस्कृति जो है उसको एक दूसरे मतलब ग्रहण करने की कोशिश कर रहे हैं, सिंपल इज दैट, ठीक है। चलिए तो इस प्रकार जो है आज हमारी संस्कृति जो है एक मिश्रित संस्कृत तथा हमारा समाज जो है एक बहुवादी समाज, एक से ज्यादा समाज में परिवर्तित हो गया है। अच्छा, यहां पर पहले बहु बहुवादी समाज का मतलब क्या होता है, बहुत ज्यादा, मतलब एक से ज्यादा जो समाज होता है। तो आज के हम समाज की बात करें तो आपको ना कहीं भी ऐसा नहीं है कि इस जगह पर किसी एक ऐसा समाज पाया जाता है जो सिर्फ एक ही जगह पाया जाता है। आज का जो समाज है, आज इतना ज्यादा जो है विकास हो चुका है भाई, है ना। लोग जो है यहाँ पर गाँव से शहरों में जाते हैं नौकरी करने, जहां जो है यहाँ पर उन्हें अपॉर्चुनिटीज मिलती है, जहाँ उन्हें अवसर दिखते हैं वहां जो जाते हैं भाई। अब वो चाहे कहीं का भी हो, अब जब वो जाता है, कोई भी इंसान एक जगह से दूसरी जगह जाता है तो अपनी संस्कृति अपने साथ में ले जाता है। तो आज का जो समाज है ना बेटा, वो कैसा समाज है, वो एक मिश्रित समाज है, मतलब बहुत सारे अलग अलग समाजों के लोग आके जो है यहाँ पर एक अलग अलग, मतलब यहाँ पे क्या बोला गया, बहुलवादी समाज, मतलब एक से ज्यादा समाज जो है यहाँ पर आके जो है यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ मिल रहे हैं और चीजें जो यहाँ पर परिवर्तित हो रही हैं, ठीक है। तो हमारे समाज में जो असमानता है, असमानता समाजों के बीच जो है केंद्रीय बिंदु है। अच्छा, यहाँ पर हम बात करें, एक समाज ऐसा भी है भाई, मतलब समाज भी बहुत तरह के होते हैं ना। एक समाज की हम बात करें, एक ऐसा भी समाज है जो यहाँ पर असमानताओं से घिरा हुआ है, है ना। तो यहाँ पर देखो, हमारे समाज में असमानता समाजों के बीच केंद्रीय बिंदु रहा है। तो समाजों के बीच में एक जो सबसे बड़ा मुद्दा रहा है, जो अभी से नहीं हजारों सालों से रहा है, वो क्या है, तो भाई वो है अमीर और गरीब। अमीर और गरीब का जो है अंतर, अमीर जो है बहुत ज्यादा अमीर होता जा रहा है और जो गरीब है वो और ज्यादा गरीब होता जा रहा है। तो ये ये भी क्या है भाई, ये भी समाज में एक अंतर है, समझ में आ गया। तो ये सारी जो चीजें हैं वही क्या करता है भाई, यही सारी जो चीजें हैं वो समाजशास्त्र जो है समझने की कोशिश करता है, ठीक है ना। क्लियर हुआ या नहीं हुआ, फटाफट से बता दो, हाँ या ना, जल्दी से बताओ, कुछ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा, ये बताओ पहले, जो भी बच्चे मेरे को देख रहे हैं।
क्लियर हो रहा है नहीं हो रहा? चलिए बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं। तो समाजशास्त्र की हम बात करें तो देखो आगे बढ़ते हैं, समाज सामाजिक संबंधों का व्यवस्थित, हाँ तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप समाज शास्त्र की जो एक डेफिनेशन बताई गई है, मैंने स्टार्टिंग में बता दी बता दी थी आपको। तो देखो सामाजिक संबंधों का का व्यवस्थित व क्रमबद्ध तरीके से अध्ययन करने वाला जो है विज्ञानी समाजशास्त्र। तो यहाँ पे बहुत अच्छी डेफिनेशन दी गई है, आप एक नंबर में लिख सकते हो, है ना। तो जो सामाजिक संबंध है, समाज में आपस में लोग जो आपस में एक दूसरे से मिलजुल कर रह रहे हैं, एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो उसकी हम जब अध्ययन करते हैं उसको हम समाजशास्त्र बोल देते हैं। ये ऑलरेडी मैंने बता दिया है आपको, है ना। और व्यवस्थित और क्रमबद्ध तरीके से समाजशास्त्र के प्रकार, तो देखो यहाँ पर बात हो रही है सब <clears throat> कितने प्रकार के होते हैं। तो पहला बताया गया यहाँ पे <clears throat> समिष्ट समाजशास्त्र और दूसरा बताया गया है विष्ट समाजशास्त्र। तो समिष्ट समाजशास्त्र की हम बात करें तो यहाँ पर बड़े जो समूह होते हैं, बड़े बड़े जो संगठन होते हैं और सामाजिक व्यवस्थाओं का जो अध्ययन करना है यहाँ पर, है ना। यहाँ पर एक पूरे समूह की बात हो रही है, है ना। बड़े बड़े जो समूह होते हैं, अलग अलग जो संगठन है उनकी बात हो रही है। <clears throat> विष्ट की हम बात करें तो विष्ट समाज क्या होता है, तो आमने सामने की जो है अंत अंत क्रिया के संबंध में जो है मनुष्यों के व्यवहार अध्ययन। ये तो बहुत बड़े टर्म में होता है। मतलब हम बात करें अगर समिष्ट समाज की हम बात करें तो यहाँ पर हम बड़े बड़े समूह को ले रहे हैं, जैसे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, इन इन सबके अलग अलग समूह की हम बात कर रहे हैं, है ना। अलग अलग संगठन है भाई, इनकी हम बात कर रहे हैं, है ना। लेकिन हम यहाँ पर अगर विष्ट की समाज की हम बात करें तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर बेसिकली हम एक व्यक्तिगत रूप से बात कर रहे हैं, आमने सामने के, है ना, क्रिया के संदर्भ में मनुष्यों के व्यवहार। मतलब आपका जो व्यवहार है, आपका व्यवहार मेरे लिए कैसा है, मेरा व्यवहार आपके लिए कैसा है, तो वो हम किसमें करते हैं, हम विष्ट समाजशास्त्र में करते हैं। लेकिन यहाँ पर हम पूरे के पूरे समूह को ले रहे हैं, किसी भी समूह को उठा लिया हमने, <coughs> जैसे भाषा, और हाँ ये जो समूह है हम किस किस तौर पे उठा सकते हैं, हम देखो भाषा के बेसिस पे, है ना, उसका धर्म क्या है, उसका कल्चर क्या है, उसकी संस्कृति क्या है, उसके बेसिस पे जो हम ये चीज उठा सकते हैं। ठीक है, क्लियर करते हैं, आगे बढ़ते हैं। समाजशास्त्र का जनक, अच्छा ये तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, है ना, थोड़ा बताओ कमेंट सेक्शन में। तो 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में फ्रांस के विचारक ऑगस्ट कॉम्ट्स ने जो है समाजशास्त्र का जो है नाम सामाजिक भौतिकी रखा और 1838 में जो है बदलकर समाजशास्त्र रखा, है ना। इस कारण से जो है कॉम्ट्स को जो है समाजशास्त्र का जो है जनक कहा जाता है। तो भाई इन्होंने पहले ये विचारक थे बहुत बड़े, अगर हम बात करें कहाँ के थे तो ये फ्रांस के थे भाई, फ्रांस के विचारक थे भाई। और फ्रांस से तो बहुत सारे विचारक आए हैं भाई, रूसो, मॉन्टेस्क्यू, है ना। तो ये इनकी हम बात करें तो नाम जो है सामाजिक भौतिकी, और 1838 में जो यहाँ पर देखो इन्होंने पहले इसका नाम क्या रखा था, तो सामाजिक भौतिकी, है ना, और उसका नाम बदल के उन्होंने समाजशास्त्र रख दिया। समाजशास्त्र होता क्या है, sociology, sociology मतलब सोशल मतलब समाज, और शास्त्र मतलब किसी चीज का आप अध्ययन कर रहे हो। इस कारण जो है कमेंट जो है समाजशास्त्र का जनक कहा जाता है। तो समाजशास्त्र को एक विषय के रूप में विकसित करने में जो है दुर्खीम, स्पेंसर तथा मैक्स वेबर आदि के विद्वानों, हाँ देखो अगर हम बात करें, अगर समाजशास्त्र को अगर आप विषय के रूप में पढ़ते हो, है ना, तो यहाँ पर देखो समाज को समझने की कोशिश किन किन लोगों ने की है, है ना, बताना, समाजशास्त्री जो होते हैं बहुत बड़े बड़े, सोशियोलॉजिस्ट जो होते हैं बहुत बड़े बड़े, है ना, जैसे दुर्खीम हो गए, स्पेंसर हो गए, है ना, <coughs> कार्ल मार्क्स हो गए, मॉन्टेस्क्यू, रूसो, ये सब कौन थे भाई? ये बड़े बड़े विद्वान थे उस टाइम पर। तो इन्होंने इसे जो है एक विषय के रूप में जो है जन्म दिया। इन्होंने अपने विचार जो है, समाज कैसा है, समाज एक दूसरे से कैसे इंटरेक्ट कर रहा है भाई, उसका अध्ययन किया इन लोगों ने, और उसका अध्ययन किया और एक्चुअल में हो क्या रहा है। दो चीजें होती है, एक तो होता है कॉमन सेंस वाली चीज कि भाई ये तो कॉमन सेंस वाली चीज हर जगह होती है, और एक होता है कि भाई है क्या एक्चुअल में सत्य क्या है। तो इन्होंने जो है उस सत्य पर काम करना शुरू किया, है ना। और ये फैक्ट्स देते थे बेसिकली। होता है ना समाजशास्त्र होता क्या है कि आप वैज्ञानिक तौर पर जो अध्ययन कर रहे हो, और वैज्ञानिक तौर का मतलब क्या होता है कि आप एक फैक्ट दोगे उन्हें, तर्क दोगे हर चीज के पीछे, तभी तो हम उसे वैज्ञानिक तरह से जो अध्ययन करना बोलते हैं ना, साइंटिफिक स्टडी क्यों बोलते हैं, क्योंकि साइंस में हर चीज का हम तर्क देते हैं। तो इन दार्शनिकों ने क्या किया है भाई कि इन्होंने तर्क देने शुरू किए। तो भाई अगर मैं बात करूं समाजशास्त्र की, तो समाज के बारे में अगर आप कुछ भी आप बोल रहे हो ना, तो तर्क के साथ बोलो, है ना, उसका तर्क होना चाहिए कुछ ना कुछ। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में जो है समाजशास्त्र की बात करें, अब भारत की हम बात कर लेते हैं, तो भारत में जो है समाजशास्त्र के उद्भव का जो है विकास का इतिहास प्राचीन है। भारत में समाजशास्त्र विभाग 1919 में मुंबई विश्वविद्यालय में जो शुरू हुआ। अच्छा, ये हमारे भारत की हम बात करें तो भारत में एज सब्जेक्ट जो है कब शुरू हुआ, तो 1919 में। 1919 में जो है जो मुंबई विश्वविद्यालय था सबसे पहले जो है उसने ये विषय के रूप में शुरू किया, है ना, तथा औपचारिक अध्ययन शुरू हो गया यहाँ पर। तो भारत में जो है समाजशास्त्र के अध्ययन की जो है आवश्यकता क्यों हुई, क्यों हमें जो है समाज के बारे में जानना चाहिए भाई, है ना, जिसमें आप उठते बैठते हो भाई उसके बारे में तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो देखो भारत में जो है व्याप्त क्षेत्रवाद, भाषावाद, संप्रदायवाद, जातिवाद आदि समस्याओं को जो है व्यवस्थित ढंग से जो है सुलझाने के लिए जो है समाजशास्त्रीय अध्ययन आवश्यक था। बहुत ही अच्छी बात बोली गई। देखो भारत की हम बात करें तो भारत बोला जाता है India is a diverse nation, Bharat जो है एक विविधताओं से भरा हुआ देश है। अब क्यों है भाई? क्योंकि भारत की हम बात करें ना सिर्फ धर्म, ना सिर्फ जाति, ना सिर्फ भाषाएँ, हर एक तरीके से जो हमारा भारत जो है एक डाइवर्स नेशन है। अलग अलग तरीके से जो है यहाँ पर लोग जो है यहाँ पर आते हैं, एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं, मिलते जुलते हैं भाई। और यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर क्षेत्रवाद भी है भाई, है ना। जैसे हम मानते हैं अपने आप को भारतीय हैं, लेकिन अगर आप बात करोगे तो हम यूपी से हैं भाई, तुम हरियाणा से, तो यूपी वाले हरियाणा वाले लड़ रहे हैं, मतलब एक उदाहरण दे रहा हूं मैं। तो क्षेत्रवाद भी भर भर के है, और क्षेत्रवाद बहुत अंदर तक घुसा हुआ है, मतलब गाँव के गाँव बढ़ जाते हैं यहाँ पे, तो शहर के शहर बढ़ जाते हैं, भैया तुम दिल्ली से हो, हम कानपुर से, है ना, समझ रहे हो। तो क्षेत्रवाद है, भाषावाद बहुत ज्यादा है। अब भाषावाद आप देखोगे साउथ में, साउथ में जो लोग हैं वो पसंद नहीं करते भाई, बहुत से लोग हैं, बहुत से लोग, मतलब सबकी बात नहीं कर रहा, बहुत से लोग हिंदी पसंद नहीं करते, है ना। जब आप हिंदी बोलोगे तो वो हिंदी में बात नहीं करेंगे। अब तो भाषावाद बहुत ज्यादा भरा हुआ है, सब जो लोग हैं अपनी भाषा का जो ज्यादा इस्तेमाल करते हैं वो भाषावाद हो जाता है। अब देखो भाषावाद कब होता है, आप अपनी भाषा से प्रेम करते हो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप सामने वाले पे भी वही सेम बात थोपना चाहते हो ना, तो उसे हम वाद बोल देते हैं ना, भाषावाद, है ना। संप्रदायवाद ये धर्म से संबंधित होता है भाई। तो हमारे भारत की हम बात करें तो अलग अलग धर्म के लोग हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई भाई, है ना। तो आपने देखा होगा तो यहाँ पर कई ज्यादा जो है यहाँ पर धर्म का इस्तेमाल किया जाता है एक दूसरे को लड़वाने के लिए, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, उसको हम बोल देते हैं संप्रदायवाद, है ना। जातिवाद, जातिवाद तो आपको पता होगा भाई, ये ज्यादा जो चीज है वो हिंदू में ज्यादा चलती है, है ना। जैसे हिंदू में पहले वर्णास हुआ करते थे, ब्राह्मण, शूद्र, वैश्य वगैरह तो हुआ करते। तो भाई यहाँ पर जो शूद्र है बेसिकली, जो दलित जिन्हें बोलते थे पहले, है ना, तो इनके साथ बहुत गलत हुआ है। इनको जो हमेशा पीछे समाज में जो मेन स्ट्रीम society है, जो हमारा, जो हमारी जो, जो हमारा समाज है बेसिकली, मूलभूत समाज जो है, उससे हमने कभी इन्हें हमेशा अलग रखा, है ना, तो ये बहुत गलत चीज है। तो ये सब समस्याएं हमारे भारत में स्टार्टिंग से ही थी। तो इन सबको जो है सुलझाने के लिए, है ना, ये सब्जेक्ट को जो है यहाँ पर लाया गया था, इस डिसिप्लिन को लाया गया था। तो इसी कारण जो भारत में विभिन्न समस्याओं के समाधान हेतु समाजशास्त्र का अध्ययन अधिक लोकप्रिय हो जाता है। तो दूसरे समाजों के साथ जो है तुलनात्मक अध्ययन होता है, सामाजिक गतिशीलता के बारे में जो पता चलता है ना। तो यहाँ पर पहली बात क्या होता है, पहली बात तो देखो समाज का जब हम अध्ययन करते हैं तो हमेशा याद रखो कि जब हम कोई भी सब्जेक्ट हो, जैसे मैंने एक चैप्टर पढ़ाया, आप पढ़ सकते हो, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिलवा दूंगा मैं, <clears throat> भूगोल एक विषय के रूप में। तो जब भूगोल को आप एक विषय के रूप में पढ़ते हो तो वहां पर एक पेज आएगा, उसमें लिखा होगा कि भूगोल को आप हर सब्जेक्ट से जो है जोड़ सकते हो, भूगोल को हर विषय से आप जोड़ सकते हो, भूगोल को आप इतिहास से जोड़ सकते हो, आप राजनीतिक शास्त्र, आप इको से यानी कि अर्थशास्त्र से जोड़ सकते हो। तो अगर मैं बात करूं समाजशास्त्र की, तो समाजशास्त्र को भी आप जो है हर सब्जेक्ट, हर विषय से जो है जोड़कर पढ़ सकते हो, और ऐसे ही चीजों को जो है पढ़ा जाता है, ठीक है ना। तो I hope आपको इतनी जो चीजें है वो क्लियर <clears throat> हो गई होंगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं समाजशास्त्र की जो प्रकृति की मुख्य विशेषता है। तो भाई क्या क्या है भाई, क्या क्या मुख्य विशेषता है? तो देखो समाजशास्त्र एक जो है सामाजिक विज्ञान है, ना कि प्राकृतिक विज्ञान। तो भाई देखो यहाँ पर, यहाँ पर बेसिकली क्या है, यहाँ पर देखो प्रकृति, प्रकृति के बारे में नहीं पढ़ रहे हैं, है ना। यहाँ पे पहली बात तो हम प्रकृति के बारे में नहीं पढ़ रहे, प्रकृति के बारे में कहाँ पढ़ते हैं भाई, हम तो भूगोल वगैरह पढ़ लेते हैं, है ना, भूगोल में पढ़ लेते हैं, बायोलॉजी में पढ़ लेते हैं। ये हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं भाई, ये समाज के बारे में पढ़ रहे हैं, है ना, समाज का हम अध्ययन कर रहे हैं। विज्ञान कहाँ से आ गया, आप कहोगे सर विज्ञान कहाँ से आ गया? तो विज्ञान का मतलब क्या होता है, विज्ञान होता है किसी चीज का लॉजिक दे रहे हो आप, तर्क दे रहे हो आप कि अगर मैं पेन नीचे गिराऊं तो ये नीचे क्यों गिरेगा, ऊपर क्यों नहीं जाएगा? तो गुरुत्वाकर्षण बल। वैसे साइंस में इतनी नॉलेज नहीं है मेरे को, लेकिन इतना पता है ग्रेविटेशनल फोर्स जो होते हैं। तो भाई इसका रीजन है, है ना, क्योंकि अर्थ का खुद का एक फोर्स है जो इसे नीचे खींचेगा। तो यहां पर मैंने क्या दिया, यहां पर सिंपल से मैंने दिया तर्क, और उसको आपने क्या बोल दिया, साइंस बोल दिया, है ना। तो यहां पर हम क्या बोले, यहां पर समाज में समस्या है, समाज के बारे में अध्ययन कर रहे हैं, तर्क के साथ कर रहे हैं, ठीक है। और क्या भाई, समाजशास्त्र एक जो है निरपेक्ष विज्ञान है, ना कि आदर्शात्मक। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक देखो, एक यहाँ पर लॉजिक के पास जाते हैं, यहाँ पर कोई आदर्श, यहाँ पर कोई आपको ज्ञान नहीं दे रहा, यहाँ पर समाज में जो एक्चुअल में चीजें चल रही है उसके बारे में आप बताया जा रहा है। और ये आदर्शात्मक बातों को हम किसमें बोलते हैं, ये जो ये आदर्श बात तो ये लिटरेचर में होती है, है ना, लिटरेचर जो होता है, दर्शन जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। चलिए आगे बोलते हैं, समाजशास्त्र जो है अपेक्षाकृत एक अमूर्त विज्ञान है। मतलब एक अमूर्त विज्ञान क्या है भाई, तो ये जो है फिजिकल, जैसे विज्ञान में तो कई सारी चीजें ऐसी होती है फिजिकली जो आप प्रूव कर रहे हो, दिख रही है आपको वो चीजें, है ना, फिजिकली वो दिख रही है, आप आंखों से देख सकते हो। लेकिन ये तो क्या होता है, ये अमूर्त विज्ञान है कि एब्स्ट्रैक्ट साइंस है, मतलब ये जो है एक आइडिया है बेसिकली, है ना, जो लोग जो है अपने आइडिया, अपने विचार जो है साझा कर रहे हैं, समाज को देख के तर्क दे रहे हैं, ये चीजें दिख रही हैं आपको, मतलब छू सकते हो ना आप, नहीं छू सकते ना, लेकिन फिर भी है, ये एग्जिस्ट करती है। तो यहां पर वही है, है ना, ना कि जो है मूर्त विज्ञान, ठीक है। मूर्त विज्ञान मतलब जिसको आप टच कर सकते हो, देख सकते हो, तो वो वो नहीं है, है ना। समाजशास्त्र जो है एक सामान्य विज्ञान है, ना कि जो है विशेष विशेष विज्ञान। तो भाई समाज एक सामान्य विज्ञान है बेसिकली, जहां पर जो है हम ये पॉइंट आप हटा भी दोगे तो ये मैंने ऑलरेडी बता दिया, कोई मतलब ये जो पॉइंट है इसे थोड़ा इग्नोर करो, सामान्य विज्ञान है बेसिकली, है ना। यहाँ पर जो है हम आ, कोई भी ज्यादा अंदर डिटेल में नहीं घुस रहे हैं, है ना। विशेष विज्ञान नहीं, जो विशेष विज्ञान जो होती है, मतलब विशेष विज्ञान मतलब जो एक्चुअल में साइंस होती है। हमने क्यों इसे सिर्फ विज्ञान बोला, क्योंकि हम इसमें तर्क के साथ जो है चीजों को आपके सामने रख रहे हैं, ठीक है। तो I hope आपको इतना जो चीजें है वो क्लियर हो गई होंगी।
निखिल पांडे सर आपके अलावा, ओके बेटा मैं हिस्ट्री की क्लासेस लाऊँगा धीरे धीरे, आप डेली क्लास होंगी, अब चिंता मत करो, डेली जो है मैं क्लास लिया करूँगा, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं बौद्धिक विचार इसकी जो है, जिनकी जो है समाजशास्त्र की जो है रचना में भूमिका रही। तो वो प्राकृतिक विज्ञान के वैज्ञानिक सिद्धांतों और प्राचीन यात्रियों द्वारा जो है अपूर्व आधुनिक सभ्यताओं की खोज से जो है प्रभावित होकर उपनिवेशी प्रशासकों, समाजशास्त्रियों एवं सामाजिक मान वैज्ञानिकों ने जो है समाजों के बारे में इस दृष्टिकोण से विचार किया है कि उनका विभिन्न प्रकार के वर्गीकरण किया जाए ताकि सामाजिक विकास के विभिन्न चरणों में जो है पहचान हो सके। अब बेसिकली यहाँ पे इतिहास की बात हो रही है, है ना। अब यहाँ पे जो बौद्धिक विचार जिनकी जो है समाजशास्त्र की, की समाजशास्त्र की रचना में भूमिका है, मतलब कौन से जो विचारक थे बेसिकली, है ना, वो कौन कौन से जो विचार हैं, बौद्धिक विचार ना, कौन कौन से एक विचार आए, कौन कौन से जो बड़े बड़े समाजशास्त्री थे इन्होंने विचार दिए जिसकी वजह से क्या हुआ है, जिसकी वजह से समाजशास्त्र की जो है रचना हुई। तो यहाँ पे पढ़ोगे तो देखो प्राकृतिक विकास के वैज्ञानिक सिद्धांतों और प्राचीन यात्रियों द्वारा पूर्व आधुनिक सभ्यताओं की खोज से जो है प्रभावित होकर उपनिवेशी, अब यहाँ पर देखो बहुत, देखो हिस्ट्री की हम बात करें, देखो अगर हम सबसे पहले जब समाजशास्त्र की हम बात करते हैं तो यहाँ पर एक चीज हमेशा याद रखना कि <clears throat> जो आपका आज है वो आपका कल बनने वाला है, समझ में जो आपका आज है वो आपका कल बनने वाला है, यानी कि जो आप आज कर रहे हो उसका असर जो आपको फ्यूचर में दिखेगा, क्योंकि जो आप आज कर रहे हो ना वो कल आपका पास्ट बन जाएगा, आपका भूतकाल होगा वो। तो यहाँ पर याद रखना कि जो इतिहास होता है उसका संबंध, कड़ा संबंध है किससे, समाजशास्त्र। यानी कि जो आज हमारा समाज है तो उसके पीछे कहीं ना कहीं उसकी नींव रखी जा चुकी है बेटा आज से हजारों साल पहले। तो जब जब तक हम इतिहास नहीं पढ़ रहे हैं, जब तक हम अपने, होता है ना एक ऑटोबायोग्राफी जो होती है, बायोग्राफी जो होती है बेसिकली जीवनी जो होती है, आपकी जो जीवनी होती है वो सीधा सीधा किससे संबंधित है आपकी, आपकी हिस्ट्री से, है ना। आपकी जीवनी क्या है, जैसे आप कुछ अच्छा काम कर रहे हो, है ना, आपकी जीवनी जो है लिखी जाएगी जब आप कुछ अच्छा काम करोगे, आपकी प्रेजेंट पे बहुत ही डिपेंड करती है वो, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक चीज याद रखना कि जीवनी की हम बात करें, इतिहास की हम बात करें, तो ये जो चीजें होती हैं वो समाजशास्त्र की नजरिए से बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है और ये जुड़ी हुई होती है बेसिकली, है ना। जब तक आप हिस्ट्री को ठीक से नहीं पढ़ रहे हो तो समाजशास्त्र को आप कनेक्ट कर ही नहीं सकते, क्योंकि इतिहास में जो हुआ है उसके बेसिस पे क्या हुआ है, ये जो जितने भी आप समाजशास्त्री देख रहे हो जिन्होंने अपने विचार दिए हैं तो वो तो इतिहास है ना बेटा, इन्होंने दिए हैं, इन्होंने कुछ चीजें देखी, तर्क दिए, इन्होंने कुछ तो देखा होगा, इन्होंने बहुत सारी स्टडी की होगी, इन्होंने भी अपने पास्ट की स्टडी की होगी कि इनसे पहले क्या चीजें हुई, तभी तो समाजशास्त्र बना है, ठीक है। देखो तो वही है, तो इस दृष्टिकोण से जो है विचार किया कि उनका विभिन्न प्रकार में जो है वर्गीकरण, मतलब जो भी समाज में चीजें हैं, वही तो देखा है कि उपनिवेशी प्रशासकों, समाजशास्त्रियों एवं सामाजिक मान वैज्ञानिकों ने समाज के बारे में जाना पहचाना, है ना, और इस दृष्टिकोण से उन्होंने क्या सोचा कि हमें जो है इन्हें इसका अलग अलग प्रकार में जो है वर्गीकरण करना चाहिए, स्टडी करनी चाहिए, ताकि जो है सामाजिक विकास के विभिन्न चरणों को जो है पहचान हो सके। मतलब जो हमारा सामाजिक विकास है, है ना, किन किन चरणों में हुआ है, किन किन चरणों में हुआ है, तो उसकी जो हमें पहचान हो सकेगी अगर हम इनका अध्ययन करेंगे पूरी हिस्ट्री उठा के।
सरल समाज एवं जटिल समाज। अब इसकी हम बात कर लेते हैं सरल और जटिल। सरल क्या होता है? बहुत ही सिंपल, जटिल मतलब बहुत ही टफ जो है। ये समाज क्या है, तो उसके बारे में थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पे हम बात करें भारत एवं भारत स्वयं परंपरा और आधुनिकता का, का गाँव और शहर का जाति और जनजातियों का जो है वर्ग एवं वर्ग एवं समुदाय का एक जटिल मिश्रण है। उन्नीसवीं शताब्दी में जो है समाज का वर्गीकरण किया गया था। अब यहाँ पे भारत की बात कर लें तो भारत एक जटिल समाज है, है ना। यहाँ पर जो है आप देखो कि भारत को जटिल समाज क्यों बोलते हो, एक तो यहाँ पर गाँव है, शहर है, है ना, फिर यहाँ पर उसके अंदर भी जो है अलग अलग जाति के लोग, अलग अलग धर्म के लोग, अलग अलग मान्यताओं वाले लोग रहते हैं। तो भारत का समाज एक जटिल समाज आप बोल सकते हो। आधुनिक काल से पहले जो पहले के समाजों के प्रकार जैसे शिकारी डोलिया एवं संग्रहकर्ता चरवाहे एवं कृषक, कृषक एवं और गैर औद्योगिक सभ्यताएँ थी। ये क्या है? ये सरल समाज है। अब देखो समाज क्या होते हैं, दो तरह के होते हैं। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने पहले पूरी हिस्ट्री देखी, पूरा इतिहास देखा। इन्होंने क्या कि एक तो सरल समाज है। सरल समाज का मतलब क्या हो गया, जो मतलब ज्यादा अंदर बटे हुए नहीं थे। जैसे हम बात करें आज हिंदुओं में भी बहुत सारी जातियाँ हैं, मुसलमानों में भी बहुत सारी जातियाँ हैं, है ना। उसके बाद फिर उनकी अलग अलग मान्यताएँ हैं, वो उसमें बटे हुए हैं। तो हमारा समाज आज बहुत ज्यादा जटिल है क्योंकि बहुत ज्यादा बटा हुआ है। लेकिन आज से मैं हजारों साल पहले की बात करूं तो समाज जो था इतना जटिल नहीं था। पहले के समाज की हम बात करें, प्राचीन समाज की हम बात करें तो पहले शिकारियों की, शिकारियों की जो टोलियां हुआ करती थी, है ना, संग्रह करता, चरवाहे अलग हुआ करते, चरवाहे नाम से पूरी एक समाज हो गया। अब ये नहीं था पहले कि उनके अंदर जो है बहुत सारी जनजातियां, है ना। तो पहले जो है इतना ज्यादा यहाँ पर समाज जो है जटिल नहीं था पहले जो है। और हाँ ज्यादा और जब औद्योगिक सभ्यता नहीं हुई थी, मतलब जब फैक्ट्री वगैरह नहीं आई थी, उससे पहले जो है समाज बहुत सिंपल था। आधुनिक समाजों के प्रकार जैसे कि औद्योगिक समाज, जटिल समाज। औद्योगिक समाज जब जटिल समाज क्यों बोला जाता है भाई? औद्योगिक समाज जो है जटिल समाज क्यों बोला जाता है? क्योंकि जब औद्योगिक समाज आया तो यहाँ पर क्या आया, पूंजीपति आए, पूंजीपति आए। और जब पूंजीपति लोग जब आए तो यहाँ पर क्या हुआ बेसिकली, जब पूंजीपति आए उन्हें सिर्फ मुनाफे से मतलब था। पूंजीपति कौन होते हैं? तो ये जो बेसिकली इनका मेन मकसद क्या होता है, मुनाफा कमाना, वो पूंजीपति लोग होते हैं बेसिकली, है ना। जो <clears throat> जितने भी गुड्स और सर्विसेज हैं, जितने भी सेवाएँ प्रदान कर रहे हैं, जितना भी माल है, जितनी भी सेवाएँ हैं, उन पर जो है उनका स्वामित्व होता है खुद का। और उनका मेन जो मकसद क्या होता है, प्रॉफिट अर्न करना, मुनाफा कमाना, है ना। जब ऐसा होता है तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है बहुत गंदी तरीके से जो है समाज को ट्रीट करना शुरू कर दिया, है ना। जब यहाँ पर अब जब औद्योगिकरण हुआ तो यहाँ से एक नई समाज की रचना होती है। उससे पहले जो समाज था वो इतना ज्यादा जटिल नहीं था, है ना। डार्विन के जीव विकास के विचारों का जो है आरंभिक समाजशास्त्रीय विचारों पर जो है प्रभाव था, है ना। ज्ञानोदय एक यूरोपीय बौद्धिक आंदोलन जो सत्रहवीं शताब्दी के अंतिम वर्षों तक अठारहवीं शताब्दी में चला, कारण और व्यक्तिवाद पर बल देता है। सरल समाज में जो है श्रम विभाजन नहीं होता, जबकि जो है जटिल समाज में जो देखने को मिलता है। अब यहाँ पर क्या हुआ था बेसिकली, सरल समाज की हम बात करें तो यहाँ पर कोई भी श्रम, श्रम विभाजन नहीं था। <coughs> श्रम विभाजन क्या होता है बेटा? श्रम विभाजन क्या होता है? श्रम का मतलब होता है जब कोई व्यक्ति काम कर रहा है, है ना, और उसको अलग अलग लेवल्स पर डिवाइड कर देते हैं। पहले क्या था, पहले कोई भी श्रम से संबंधित कोई भी विभाजन नहीं था। पहले जो है ऐसा कोई भी नहीं हुआ करता था, जैसे लोग हैं काम कर रहे हैं, अच्छा उन्हें पैसे मिल रहे हैं, वो जा रहे हैं बस। पहले इतना जो है यहाँ पर कोई भी वैसा काम नहीं था। अब यहाँ पर क्या था भाई, यहाँ पर जब जैसी औद्योगिक औद्योगिक क्रांति होती है तो यहाँ पर जो है एक पूरा पूरा जो है श्रम विभाजन हो जाता है, है ना। लोग जो है अलग अलग काम कर रहे हैं, अलग अलग उनका श्रम है और उसमें जो है पूरे विभाजित हो जाता है। और यहाँ से क्या होता है, यहाँ से एक जटिल समाज की जो यहाँ पर नींव रखी जाती है, ठीक है। चलिए, समाजशास्त्र की जो है अन्य सामाजिक विज्ञानों के मध्य जो स्थिति एक दृष्टिकोण में। अच्छा, समाजशास्त्र की हम बात करें और, और अलग हम सामाजिक विज्ञानों की बात करें, जैसे सामाजिक विज्ञान मतलब, अरे सामाजिक विज्ञान तो पढ़ के आए हो तुम, तो सामाजिक विज्ञान की हम बात करें और समाजशास्त्र की बात करें, इन दोनों को अगर जोड़ के हम पढ़े तो यहाँ पर क्या एक दृष्टि मिलती है आपको, तो ये बोला गया बेसिकली, है ना। तो सामाजिक विज्ञान मतलब, तो यहाँ पर आप इको पढ़ रहे हो, मतलब अर्थशास्त्र पढ़ रहे हो आप, राजनीतिक विज्ञान पढ़ रहे हो आप, है ना, और आप यहाँ पे, यहाँ पर आप पढ़ रहे हो, आप भूगोल पढ़ रहे हो, है ना, इतिहास पढ़ रहे हो, तो ये क्या है, तो ये सामाजिक विज्ञान। तो इससे हम जोड़ के देखेंगे तो देखो सभी सामाजिक विज्ञान जो है समाजशास्त्र में से किसी ना किसी रूप से संबंधित है। मैंने बोला ना कि भाई जितने भी आपके विषय है वो समाजशास्त्र से कहीं ना कहीं संबंधित है, है ना। इसके आपसी सहयोग के द्वारा ही जो है विभिन्न क्षेत्रों का जो अध्ययन सुचारू किया जाता है, है ना। ऐसा नहीं है कि तुम सिर्फ समाजशास्त्र को पढ़कर जो है यहाँ पर काम हो जाएगा, आपको जो है जोड़कर चीजों को पढ़ना पड़ेगा, जोड़ जोड़कर जो है चीजों को पढ़ना पड़ेगा। इसके आपसी, हाँ देखो सभी सामाजिक विज्ञानों का क्षेत्र अलग अलग है और इन सभी का जो है केंद्र बिंदु सामाजिक प्राणी मानव है। मतलब एक बात बताओ, ये जितने भी राजनीतिक विज्ञान, इतिहास वगैरह, ये सब क्या है भाई, ये मानव से तो मिलकर बनी है और मानवों ने समाज को जन्म दिया है। तो आप सबको जो है अलग अलग नहीं पढ़ सकते, आपको जोड़कर ही जो है पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि इनका जो मेन बिंदु है वो क्या है, वो जो है सामाजिक प्राणी, तो ये प्राणी मानव जो है वही तो है। समाजशास्त्र एक सहयोगी व्यवस्था का निर्माण करता है और सभी विज्ञानों को एक सामान्य पटल पर ले आता है। और समाजशास्त्र की हम बात करें क्या है भाई, एक सहयोगी व्यवस्था है बेसिकली, है ना, क्योंकि यहाँ पर समाज है और समाज से क्या हुआ, समाज से ही राजनीति आई है भाई, है ना। और ये अर्थशास्त्र क्या है बेसिकली, अर्थशास्त्र में हम क्या पढ़ते हैं, अर्थशास्त्र में हम किसका अध्ययन करते हैं, तो भाई ये जो हमारा, हमारी जो अर्थव्यवस्था है, हमारा जो आर्थिक विकास है, अरे भैया अर्थव्यवस्था, आर्थिक विकास, ये जीडीपी है ना, ये सब है क्या बेसिकली, तो ये सब समाज ने मिलकर ही तो बनाई है, ठीक है ना। समाज का एक हिस्सा ये बना रहा है, समाज का हिस्सा राजनीति को जन्म दे रहा है। कोई भी समाज की जैसा हर समाज की राजनीति अलग होती है, हमारी भारत की राजनीति क्या है भाई, है ना, हमारा भारत एक लोकतंत्र, लोकतांत्रिक देश है, तो हमारे भारत के समाज में जो है क्या है, लोकतंत्र, लोकतंत्र है भाई हमारे भारत के समाज में। क्या हर समाज में लोकतंत्र नहीं है जी, बिल्कुल, है ना। तो ये, ये क्या है भाई, ये सब जो आपस में संबंधित है। इस प्रकार जो है सामाजिक जीवन को जो है जटिलताओं का अध्ययन व विश्लेषण सरलता से संभव है। तो इस तरह से क्या होता है भाई, जो सामाजिक जीवन जो है जो जटिलताओं से भरा हुआ है, इसका अध्ययन करना कैसे संभव है, कैसे, तो वही समाजशास्त्र को जो है अन्य विज्ञानों से जो है आपको जोड़कर जो है पढ़ना पड़ेगा, है ना। अब यहाँ पर कुछ अंतर है जैसे, है ना, यहाँ पर एक सबसे बड़ा अंतर आता है कि समाजशास्त्र यानी कि sociology है और जो मनोविज्ञान है, जो साइकोलॉजी है। मनोविज्ञान क्या होती है, साइकोलॉजी होती है। जैसे होता है ना, आपने बोला होगा, बहुत बहुत आपने सुना होगा ये जो वर्ड है कि मैंने सामने वाले की जो है साइकोलॉजी पता लगा ली कि सामने वाले की साइकोलॉजी कैसी है, है ना, वो सोच क्या रहा है, मतलब उसकी क्या साइकोलॉजी है। एक साइकोलॉजिकल जो होता है, एक सब्जेक्ट भी है साइकोलॉजी, बहुत प्यारा सब्जेक्ट है, है ना। देखो समाजशास्त्र क्या है, मानव व्यवहार सीखने से संबंधित है। मानव व्यवहार कैसा, मानव जो है आपस में कैसे इंटरेक्ट कर रहे हैं बेसिकली, है ना, कैसे मिलजुल कर जो है रह रहे हैं, और फिर वहां पर जो है तर्क जो दिए जाते हैं वो क्या हो जाता है, समाजशास्त्र हो जाते हैं, समाजशास्त्र का पार्ट हो जाता है। लेकिन मनोविज्ञान की हम बात करें तो मनोविज्ञान मानव मस्तिष्क को जो अध्ययन करती है, मतलब होता है ना, तभी आपने सुना होगा कि आपका मनोविज्ञान मैं परखने की कोशिश कर, आपकी साइकोलॉजी क्या है, और ये बहुत ही प्यारा सब्जेक्ट है साइकोलॉजी की हम बात करें तो ये क्या कर रहा है, ये जो है देखो, ये समाज की, समाज जो है ना, समाज, समाज का अध्ययन कर रहा है, ये मानव के मस्तिष्क का अध्ययन नहीं कर रहा। मानव के मस्तिष्क का अध्ययन कौन करता है? मनोविज्ञान, है ना। मनो मतलब मन, आपके मन का जो विज्ञान है बेसिकली उसकी बात हो रही है, है ना। समाजशास्त्र एक बड़े समूह या समाज के साथ सौदा करता है। भाई अब समाजशास्त्र की हम बात करते हैं तो हम बड़े समूह की बात करते हैं, किसी बड़े समाज की हम बात कर रहे होते हैं, लेकिन वही बात अगर मनोविज्ञान की आती है तो ये व्यक्ति या छोटे समूहों को जो है संबंधित है, है ना। समाजशास्त्र एक जो है अवलोकन प्रक्रिया के रूप में जो है किया जाता है। मनोविज्ञान की बात करें तो प्रयोग, प्रयोगात्मक प्रक्रिया के रूप में किया जाता है। तो भैया यहाँ पर ये क्या करें, बेसिकली मनोविज्ञान की हम बात करें तो यहाँ पे काइंड ऑफ इसके प्रयोग किए जाते हैं। आप देखा होगा ना, एक्सपेरिमेंट वगैरह किए जाते हैं मनोविज्ञान के। तो ये इसका अवलोकन है, अवलोकन प्रक्रिया, इसकी स्टडी करनी पड़ती है आपको। अवलोकन का मतलब क्या होता है, काइंड ऑफ आप, आपको स्टडी करनी पड़ेगी, उसके बाद ही कुछ होगा। और ये जो है यहाँ पे प्रयोगात्मक क्या होता है, प्रैक्टिकल तरीके से, लेकिन यहाँ पे कोई भी प्रैक्टिकल नहीं हो रहा भाई, है ना। और देखो समाजशास्त्र जो है लोगों के संपर्क से संबंधित है और मनोविज्ञान मानव भावनाओं से संबंधित है, है ना। आपस में लोगों के संबंध क्या है, संपर्क क्या है और कैसे वो मिलजुल रहे हैं, है ना, कैसे आपस में रहते हैं। लेकिन मनोविज्ञान क्या है भाई, जो भावना आपके मस्तिष्क में चल के आ रहा है, आपके फीलिंग्स क्या है, उस पर खेलता है भाई साइकोलॉजी, है ना। समाजशास्त्र लोगों के जो है संपर्क से संबंधित है, मनोविज्ञान जो है अध्ययनों, अध्ययनों में यह माना जाता है, मनोविज्ञान अध्ययनों में। अब यहाँ पे बात करें समाजशास्त्र तो लोगों के संपर्क क्या है आपस में, तो ऑलरेडी हो चुका है ना। तो ये क्या है भाई, ये डिफरेंस है समाजशास्त्र और मनोविज्ञान में, है ना। समाजशास्त्र और अर्थशास्त्र में क्या अंतर है, तो देखो समाजशास्त्र एक सामान्यीकृत विज्ञान है, अर्थशास्त्र एक विशेष विज्ञान है, ठीक है। समाजशास्त्र जो है सभी प्रकार के रिश्तों का जो है अध्ययन करता है, अर्थशास्त्र जो है केवल उन संबंध का संबंधित है जो चरित्र, जो चरित्र में कैसे आर्थिक है भाई। अब भाई समाजशास्त्र में हम आर्थिक चीजों का अध्ययन करते हैं ना, हम हर चीज का अध्ययन थोड़ा ना करते हैं, लेकिन समाजशास्त्र में हम क्या कर रहे हैं भाई, समाजशास्त्र में जो हम हर प्रकार के रिश्तों का जो अध्ययन कर रहे हैं, है ना। समाजशास्त्र जो है प्रकृति में सार और कम सटीक है, अर्थशास्त्र जो है प्रकृति में ठोस है और अधिक सटीक है। अब भाई बात करें देखो समाजशास्त्र में क्या है, समाजशास्त्र में तो हम भाई अध्ययन कर रहे हैं ना लोगों के बारे में, लेकिन अर्थशास्त्र तो बिल्कुल अलग है भाई। अर्थशास्त्र तो क्या है, यहाँ पर, यहाँ पर हम आर्थिक रूप से जो इंसान जो है आपस में आए मिले वो ठीक है, लेकिन भैया उन्होंने अपनी क्या आर्थिक एक जो एक संरचना है वो कैसे वहां पे विकास हुआ इसका, है ना, तो वो निर्भर करता है, ठीक है। चलिए समाजशास्त्र में जो है सामाजिक चर जो है मापने वो मुश्किल है, अर्थशास्त्र में जो है आर्थिक चर को सटीक रूप से जो है मापा जा सकता है। तो भाई यहाँ पर आर्थिक की बात हो रही है और यहाँ पर जो है यहाँ पर यहाँ पर समाज की बात हो रही है, सिंपल है अगर हम बात करें तो, ठीक है ना। समाजशास्त्र राजनीतिक विज्ञान में क्या अंतर है, तो भाई राजनीति देखो समाजशास्त्र जो है समाज का विज्ञान है और राजनीतिक विज्ञान क्या जो है राज्य और सरकार। अब भाई राजनीति बात आती है तो किसकी बात आ रही है, राजनीति की जब हम बात करते हैं तो वो समाज है, समाज बना, समाज के बाद जो है यहाँ पर किसकी उत्पत्ति हुई, राजनीति की उत्पत्ति हुई, है ना। आपने सुना होगा बड़ी राजनीति कर रहे हो आजकल, है ना। तो राजनीति क्या है भाई, उस सरकार क्या है, वहां का राज्य क्या है, तो ये सब लोकतंत्र है क्या है, वोटिंग होती है क्या नहीं होती, कैसे चुनाव होते हैं, तो ये सब किसका पार्ट है, राजनीतिक विज्ञान का। समाजशास्त्र दोनों असंगठित समाजों का जो है अध्ययन करता है, राजनीतिक विज्ञान जो है केवल राजनीतिक रूप से संगठित समाजों का जो है अध्ययन करता है, संगठित जो समाज संगठित हो चुका है भाई, है ना। अब भाई वहां पर जो जंगलों में जो ये आदिवासी वगैरह रह रहे हैं, है ना, अब उनका थोड़ा अध्ययन करेगा, है ना। तो ये लेकिन सबको लेता है, लेकिन वो जो है राजनीति सिर्फ जो है संगठित जो आ, समाज है, है ना, जो संगठित हो चुका है उसकी बात कर रहा है, है ना। समाजशास्त्र का जो व्यापक दायरा है, राजनीतिक विज्ञान एक जो है संकीर्ण क्षेत्र वाला विज्ञान है। तो बेसिकली यहाँ पर एक बात करें, समाजशास्त्र जो है यहाँ पर ये व्यापक दायरा, बहुत बड़ा दायरा है। लेकिन अगर हम बात करें राजनीतिक विज्ञान की तो भाई इसका एक संकीर्ण क्षेत्र, मतलब एक लिमिटेड क्षेत्र तक जो है ये मौजूद है। अध्ययन समाज शास्त्र जो है मूल रूप से व्यक्ति का एक सामाजिक पशु के रूप में बताता है। राजनीतिक विज्ञान एक राजनीतिक पशु के रूप में जो मनुष्य का अध्ययन करता है। तो यहाँ पर क्या बात बात हो रही है बेसिकली, यहाँ पर एक सामाजिक पशु, सामाजिक पशु ही हम सब सामाजिक पशु है ना, है आते मिलते हैं, सब जुलते हैं, सब रहते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है राजनीतिक पशु के बारे में बात की है, मनुष्य को यहाँ पर एज अ राजनीतिक मनुष्य के बारे में देखा जा रहा है कि आता है मनुष्य, है ना, मनुष्य जो है राजनीति में आएगा। और राजनीति में क्या होता है, पॉलिटिकल मतलब क्या होता है बेसिकली, आप आते हो किसी भी देश, है ना, किसी भी देश को चलाने का तरीका जो होता है उसको हम राजनीतिक विज्ञान बोल देते हैं, देश को चलाया कैसे जा रहा है। तो यहाँ पर मनुष्य को राजनीतिक पशु की तरह देखा जाता है। समाजशास्त्र के लिए जो है दृष्टिकोण सामाजिक सामाजिक है, यहाँ वैज्ञानिक का दृष्टिकोण जो है राजनीतिक है। तो यहाँ पर सही बात है, यहाँ पर किस, यहाँ पर समाज की दृष्टि से बात हो रही है, यहाँ पर राजनीति की दृष्टि से जो है बात हो रही है, है ना। इतिहास की हम बात करें, इतिहास से तो बहुत गहरा संबंध है। तो समाजशास्त्र वर्तमान सामाजिक घटनाओं के अध्ययन में रुचि रखता है, इतिहास पिछली घटनाओं के, लेकिन हम दोनों को जोड़कर ही पढ़ते हैं, क्योंकि हम जब तक हमारे पास पास्ट का डेटा नहीं होगा, इतिहास नहीं होगा, तब तक हम समाज में कैसे अध्ययन करेंगे। तो यहाँ पर समाज और दोनों संबंधित है, लेकिन फिर भी डिफरेंस है इनमें। समाजशास्त्र जो है विश्लेषणात्मक और व्याख्यात्मक विज्ञान है, लेकिन ऐतिहासिक वर्णात्मक है, मतलब हम हर चीज का वर्णन करते हैं, है ना। वर्णन यहाँ, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे विश्लेषण कर रहे हैं हम, हम एक काइंड ऑफ क्या कर रहे हैं, यहाँ पे स्टडी भी कर रहे हैं, और यहाँ पे तो सिर्फ वर्णन कर रहे हैं ना, पास्ट में जो चीजें हुई हैं। समाजशास्त्र जो है सामान्य विज्ञान है, इतिहास जो है एक विशिष्ट विज्ञान है। तो ये दो पॉइंट जो आपको मिलते रहेंगे, बस आपको ये ध्यान रखना है कि हम जो है इन्हें जोड़कर ही पढ़ते हैं, ठीक है ना। चले, तो ये सारी जो चीजें आई होप क्लियर हो गई होंगी। लास्ट ये है कि पूंजीवाद। अच्छा, पूंजीवाद क्या होता है? तो देखो, बाजार विनियम के आधार पर जो आर्थिक उद्यम की प्रणाली है बेसिकली। पूंजीवाद में क्या होता है, क्या यहाँ पर जो मेन मुद्दा होता है वो होता है प्रॉफिट का। और जब पूंजीवाद आ गया था, जब बहुत बड़ा औद्योगिकरण हुआ हमारे पूरे दुनिया में, तो यहाँ पर पूरा समाज का जो ढांचा होता है वो चल बहुत जटिल हो जाता है। उससे पहले जो समाज था सरल था, लेकिन जैसे यहाँ पर पूंजीवाद आता है उसके बाद बहुत समाज जटिल हो जाता है। समाज जो है अलग अलग श्रम वर्ग में जो है बढ़ जाता है, क्योंकि समाज पहले से बटा हुआ तो और ज्यादा जो है बढ़ जाता है, ठीक है। पूंजी किसी भी जो है परिसंपत्ति को जो है संबोधित करती है, जिसमें जो पैसा तो हमें पूंजी का मतलब बताया गया, जिसमें पैसा, संपत्ति, मशीन सब आ जाता है पूंजी में, जिसका उपयोग जो है बिक्री के लिए वस्तुओं का उत्पादन करने के लिए किया जाता है। पूंजी का मतलब क्या होता है? पैसा, जो भी आप पैसा लगा रहे हो, जो भी आपके पास है, जैसे मशीन हो गई, संपत्ति हो गई, इन सबको हम पूंजी बोल देते हैं, है ना। यह संपत्ति के जो निजी स्वामित्व और उत्पादन के साधनों पर निर्भर है। और बेसिकली पूंजीवाद की हम बात करें तो यहाँ पर जो संपत्ति होती है उस पर निजी स्वामित्व होता है, और एक जो मेन मोटिव होता है वो क्या होता है, वो पैसा कमाना, पैसा कैसे पैसा कमाया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी जो चीजें हैं वो इस चैप्टर में हमने ऑलरेडी पढ़ ली है। तो भाई आई होप आपको सारी जो चीजें वो क्लियर हो गई होंगी। चैप्टर भी फिनिश हो गया, तो कैसा लगा कमेंट करके बताइए, और नए हो तो सब्सक्राइब भी करिए। तो चलिए मिलेंगे हम अगले लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।